Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है Competition Community में। आज हम डील करने वाले हैं छत्तीसगढ़, यानी कि कल हमने जो current affairs डील किया था सब्जेक्टिव वे में, उसे आज हम क्या करने वाले हैं, एमसीक्यूज के माध्यम से हम समझने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास क्वेश्चन हो जाएगा, Which amongst the following railway station of Chhattisgarh is set to become the first smart railway station of Chhattisgarh? यानी कि छत्तीसगढ़ का निम्नलिखित में से कौन सा रेलवे स्टेशन राज्य का पहला स्मार्ट स्टेशन बनने के लिए तैयार है? CBD Nawa Raipur, option B Bilaspur, option C Raipur या फिर ऑप्शन नंबर डी कोरबा। आप सभी से अनुरोध रहेगा या तो हमारे कमेंट सेक्शन का यूज करेंगे या फिर आप अपने लिए क्या करेंगे, स्व मूल्यांकन करने के लिए, सेल्फ इवेल्युएशन करने के लिए कॉपी पेन जरूर रखेंगे। सारे क्वेश्चंस का आंसर आप अपने कॉपी में या फिर हमारे कमेंट सेक्शन में लिखते चलेंगे और वीडियो खत्म होने के बाद में देखेंगे कितना सही और कितना गलत हो रहा है और क्यों गलत हो रहा है। तो CBD Nawa Raipur, B Bilaspur, C Raipur या फिर डी कोरबा। आंसर यहां पर आप लोगों के लिए हो जाएगा option number B Bilaspur. Option number B Bilaspur हो जाएगा, माफ कीजिएगा बिलासपुर नहीं है ये, ऑप्शन नंबर ए है सीबीडी नवा रायपुर। आप लोगों के लिए क्या हो जाएगा, छत्तीसगढ़ का पहला स्मार्ट स्टेशन के रूप में ये उभर करके आप लोगों के पास में आ रहा है। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास में हो जाएगा, Who amongst the following have been selected for National Powerlifting Championship? ये माफ कीजिएगा वर्ल्ड हो जाएगा, ये World Power Lifting Championship from Chhattisgarh, यानी कि विश्व की पावर लिफ्टिंग, ये यहां पर इससे भी काट देंगे, राष्ट्रीय नहीं ये विश्व है। विश्व पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप या फिर प्रतिस्पर्धा के लिए छत्तीसगढ़ के किन खिलाड़ियों का चयन किया गया है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। राहुल सारथी, मोनू गोस्वामी, मोहम्मद आदिल या फिर महेश कुमार आजाद। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल एक और दो, ऑप्शन सी एक दो तीन और ऑप्शन डी एक दो तीन चार। राहुल सारथी, मोनू गोस्वामी, मोहम्मद आदिल, महेश महेश कुमार आजाद। केवल एक, एक और दो, एक दो तीन, एक दो तीन और चार। तो यहां पर आप लोगों के लिए जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, one two three and four. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Champaran sometimes called Champa Jhar is named after Champa. What is Champa? Champaran को कभी-कभी चंपा झार भी कहा जाता है। इसका नाम चंपा के नाम पर रखा गया है। चंपा क्या है? River flowing in the region, trees present in the region, flowers या फिर स्पीशीज ऑफ बटरफ्लाई।
स्पेशल नहीं है, स्पीशीज ऑफ बटरफ्लाई, प्रजातियां, माफ कीजिएगा, स्पीशीज ऑफ बटरफ्लाई है ये, प्रजाति। तो क्षेत्र में बहने वाली नदी, क्षेत्र में मौजूद पेड़, फूल या फिर तितली, क्या है ये? चंपा। तो यहां पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा क्या आंसर, फ्लावर्स या फिर फूल। तो ये जो चंपारण्य है इसके आसपास चंपा नामक फूल के पूरे क्या है, वन है, जिसके कारण क्या पड़ा है इसका नाम चंपा झार और फिर चंपारण्य नाम पड़ गया है। प्राकट्य बैठक जी एंड बैठक मूल प्राकट्य are two Shaiva temples dedicated to या फिर they are found at. Prakatya Baithak ji और बैठक मूल प्राकट्य दो शैव मंदिर हैं, ये कहां पर पाए जाते हैं? ऑप्शन ए है आपका पिथमपुर धाम, पिथमपुर धाम, ऑप्शन बी है आपका कनकेश्वर धाम, ऑप्शन सी है चंपारण्य धाम या फिर ऑप्शन डी है मल्हार। कहां पर आपको ये दो शिव मंदिर देखने को मिलते हैं? प्राकट्य बैठक जी और बैठक मूल प्राकट्य, ये दोनों कहां पर देखने को मिलते हैं? पिथमपुर में, कनकेश्वर में, चंपारण्य में या फिर मल्हार में? तो यहां पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी आंसर, चंपारण्य जो धाम है वहां आप लोगों को ये दोनों शिव मंदिर देखने को मिलते हैं। आगे चलते हैं। In which of the following districts Tandula and Kharkhara dams are located? यानी कि तांदुला और खरखरा बांध कौन से जिले में स्थापित हैं या फिर स्थित हैं? दुर्ग में है, बालोद में है, राजनांदगांव में है या फिर option number D Kabir Dham. Durg, Balod, Rajnandgaon या फिर कबीर धाम। ये है आपके लिए ऑप्शन नंबर सी राजनांदगांव, माफ कीजिएगा ये है option number B Balod. Balod में है आपका तांदुला और खरखरा जलाशय या फिर खलखला बांध। छत्तीसगढ़ सरकार के कौन से मंत्री संसदीय मामलों के मंत्रालय के प्रभारी हैं या फिर which minister of Chhattisgarh government is in charge of ministry of parliamentary affairs? संसदीय कार्य के मंत्रालय, संसदीय मामलों का जो मंत्रालय है वो किनके अंडर में है? बृजमोहन अग्रवाल, टंकराम वर्मा, विष्णु देव साय या फिर केदार कश्यप। इनमें से कौन से वो मंत्री हैं जिन्हें क्या मिला हुआ है? संसदीय मामलों का मंत्रालय भी दिया गया है। बृजमोहन अग्रवाल, टंकराम वर्मा, विष्णुदेव साय, केदार कश्यप।
तो यहाँ पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा option number D, Kedar Kashyap. Brijmohan Agarwal ji के इस्तीफे के बाद में संसदीय कार्य का जो मंत्रालय है वो दे दिया गया है किसे? केदार कश्यप जी को। चलिए आगे देखते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार के कौन से मंत्री संसदीय मामलों के मंत्रालय के प्रभारी हैं? वही क्वेश्चन है, रिपीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। छत्तीसगढ़ की पहली इलेक्ट्रॉनिक वाहन प्रयोगशाला कहाँ स्थापित की गई है? Where is the Chhattisgarh first electronic vehicle lab established? Indian Institute of Technology Raipur, National Institute of Technology Raipur, Government Engineering College Raipur, Government Engineering College Bilaspur. भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रायपुर, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान रायपुर, शासकीय इंजीनियरिंग कॉलेज रायपुर या फिर शासकीय इंजीनियरिंग कॉलेज बिलासपुर। कहां पर छत्तीसगढ़ का पहला इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लैब स्टैब्लिश किया गया है? IIT Raipur, NIT Raipur, GEC Raipur या फिर जीईसी बिलासपुर। यहां पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रायपुर के राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान या फिर National Institute of Technology Raipur में स्थापित किया गया है क्या? छत्तीसगढ़ का पहला इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लैब। अगला क्वेश्चन देखते हैं। In which district of Chhattisgarh two new medical colleges have been notified by Indian Medical Commission? Chhattisgarh के किस जिले में भारतीय चिकित्सा आयोग द्वारा दो नए मेडिकल कॉलेजेस को अधिसूचित किया गया है? Nawa Raipur Atal Nagar, B Durg, option number C both A and B, यानी कि नवा रायपुर अटल नगर भी और दुर्ग भी, या फिर ऑप्शन नंबर डी बिलासपुर। दो नए मेडिकल कॉलेजेस कहां पर स्थापित करने के लिए राष्ट्रीय आ, मेडिकल राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग द्वारा अधिसूचना दे दी गई है। तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर। नवा रायपुर और दुर्ग दोनों ही जगह में आप लोगों का क्या होने वाला है? नवा रायपुर में डेढ़ सौ सीट्स का मेडिकल कॉलेज और जो दुर्ग है वहां पर पचास सीट वाला मेडिकल कॉलेज स्थापित किया जा रहा है। और ये दोनों ही क्या होंगे? प्राइवेट कॉलेजेस होंगे।
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। What is the total number of medical colleges in state of Chhattisgarh? मतलब ये जो दो नए मेडिकल कॉलेज खुल रहे हैं नवा रायपुर और दुर्ग में, उसके बाद हमारे छत्तीसगढ़ में कुल मिलाकर के कितने मेडिकल कॉलेजेस हो जाएंगे ये आपको बताना है। दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी पंद्रह, ऑप्शन सी बीस, ऑप्शन डी पच्चीस। दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। Total number of medical colleges. तो टोटल नंबर ऑफ जो मेडिकल कॉलेज हमारे छत्तीसगढ़ में हो जाएंगे वर्तमान में वो है आपका ऑप्शन नंबर बी पंद्रह। ठीक है, जिसमें से दस क्या है आपके गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं। अच्छा चलिए ये भी क्वेश्चन है, आगे देखते हैं। What is the number of government owned and privately owned medical colleges in Chhattisgarh respectively? यानी कि छत्तीसगढ़ में सरकारी और निजी स्वामित्व वाले मेडिकल कॉलेजेस की संख्या क्रमशः कितनी है? यानी कि पहले जो ऑप्शन में पहला लिखा होगा वो क्या होगा आपका सरकारी और दूसरा निजी होगा, government and private respectively. Option A ten and five, option B five and ten, option C पंद्रह and five, option D five and fifteen. यानी कि दस गवर्नमेंट कॉलेज, पांच प्राइवेट कॉलेज, पांच गवर्नमेंट कॉलेज, दस प्राइवेट कॉलेज, पंद्रह गवर्नमेंट कॉलेज, पांच प्राइवेट कॉलेज या फिर पांच गवर्नमेंट कॉलेज और पंद्रह private college. Option A, B, C या डी। अभी हमने पिछले ही क्वेश्चन में देखा पंद्रह कुल मिलाकर के हमारे पास में क्या है, मेडिकल कॉलेज हैं छत्तीसगढ़ में। तो ये दोनों ऑप्शन तो हमारे लिए क्या हो जाते हैं, एलिमिनेट हो जाते हैं। अब आप लोगों को बताना है दस गवर्नमेंट कॉलेज है और पांच प्राइवेट कॉलेज है या फिर पांच गवर्नमेंट कॉलेज है और दस क्या है हमारे पास में प्राइवेट कॉलेजेस हैं। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जो आंसर है वो हो जाएगा option number A, दस गवर्नमेंट कॉलेज और पांच क्या हो जाएंगे हमारे पास में निजी मेडिकल कॉलेजेस। टोटल में इन सब की जो कुल आपका आ, सीट्स हैं छत्तीसगढ़ में वो पहले थी उन्नीस सौ दस, अब इसमें दो सौ सीट्स की वृद्धि हुई है। दो सौ सीट्स की यहाँ पर क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, जिसमें से डेढ़ सौ सीट्स और पचास सीट्स में इनको विभक्त कर दिया गया है। जो डेढ़ सौ सीट्स है ये आपका नवा रायपुर में है और वहीं जो पचास सीट्स होंगी वो आपका कहाँ पर होंगी, दुर्ग में होंगी। तो ये दो सौ सीट्स की बढ़ोतरी के बाद कुल मिलाकर के इक्कीस सौ दस हमारे पास में क्या हो जाएंगे, टोटल मेडिकल एमबीबीएस की सीट्स हो जाएंगी छत्तीसगढ़ में इक्कीस सौ दस।
ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए, दस और पांच। अगला देखते हैं, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कल्याणकारी नीतियों के प्रभावी क्रियान्वयन और जन मुद्दों के समाधान के लिए एक नया विभाग गठित किया गया है। इस विभाग का नाम क्या है, आप लोगों से पूछा जा रहा है। A new department has been created by government of Chhattisgarh for effective implementation of welfare policies and addressing public issues. What is the department called? Department of Public Welfare, option A, Lok Kalyankari Vibhag. Option number B, Department of Convergence and Management, <clears throat> अभिसरण और प्रबंधन विभाग। Option number C, Good Governance and Convergence, Department of Good Good Government and Convergence, सुशासन और अभिसरण विभाग। या फिर option number D, Department of Management and Convergence, या फिर प्रबंधन और अभिसरण विभाग। तो जो नया विभाग गठित किया गया है, है ना, गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ के जो वेलफेयर पॉलिसीज हैं उनको अच्छे से इम्प्लीमेंट करने के लिए और साथ ही पब्लिक इश्यूज से डील करने के लिए, उसका नाम क्या है ये आप लोगों को क्या करना है, बताना है। और ये आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आंसर, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, Department of Good Governance and Convergence, यानी कि सुशासन और अभिसरण का विभाग। अगला चलते हैं, छत्तीसगढ़ में नई शिक्षा नीति के पूर्ण क्रियान्वयन के लिए किस कक्षा तक के विद्यार्थियों को उनकी स्थानीय बोली में शिक्षा प्रदान की जाएगी? For completion of implement complete implementation of new education policy 2020 in Chhattisgarh, students up to which class will be provided education in their local dialect? पांचवी क्लास, आठवीं क्लास, दसवीं क्लास या फिर बारहवीं क्लास? कौन सी क्लास तक के स्टूडेंट्स को उनके लोकल डायलेक्ट में, है ना, स्थानीय बोली में या फिर भाषा में उन्हें क्या दिया जाएगा, शिक्षा दिया जाएगा। कौन सी क्लास तक है ये, fifth class, eighth class, tenth class या फिर ट्वेल्थ क्लास? तो यहां पर आप लोगों के लिए जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पांचवी क्लास। फिफ्थ क्लास तक के बच्चों को क्या दिया जाएगा, स्थानीय बोली या फिर भाषा में शिक्षा प्रदान की जाएगी। Which districts will be covered under state capital region of Chhattisgarh on verge of national capital region of India? यानी कि भारत के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के कगार पर छत्तीसगढ़ के राज्य राजधानी क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से जिलों को शामिल किया गया है या फिर कौन से जिले को शामिल किया गया है? क्या ये रायपुर है, क्या ये दुर्ग है, ये राजनांदगांव है या फिर धमतरी है?
ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, केवल एक या फिर रायपुर। ऑप्शन नंबर बी क्या है, केवल एक और दो, यानी कि रायपुर और दुर्ग दोनों को। Option number C one two three यानी रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव को। और ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपरोक्त सभी रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव और धमतरी को क्या किया गया है, स्टेट कैपिटल रीजन या राज्य राजधानी क्षेत्र के रूप में विकास करने के लिए कौन-कौन से जिलों के कुछ क्षेत्रों को क्या किया गया है, सेलेक्ट किया गया है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आंसर जो आप लोगों के लिए हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वन और टू, यानी कि रायपुर से जो है ये आपका नवा रायपुर और रायपुर, ये दोनों क्षेत्रों को, और दुर्ग से आपका दुर्ग और भिलाई, दुर्ग और भिलाई, इन सभी क्षेत्रों को मिला करके क्या गठित किया जा रहा है, स्टेट कैपिटल रीजन। ठीक है, ये हो जाएगा आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्या आंसर। अगला क्वेश्चन है, who is the minister responsible for forest and climate change department in Chhattisgarh. Chhattisgarh में वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग का दायित्व किस मंत्री के पास में है? विष्णुदेव साय, अरुण साव, टंकराम वर्मा या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है आपके राज्य के, ये पूछा जा रहा है इस सवाल में। क्या ये विष्णुदेव साव हैं, क्या साय हैं, क्या ये अरुण साव हैं, क्या ये टंकराम वर्मा हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं है? तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा option number D, none of the above, यानी कि उपरोक्त में से कोई भी नहीं है। क्या आपके वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री छत्तीसगढ़ के कौन है ये? ये हैं आपके केदार कश्यप जी, केदार कश्यप जी, जिनको अभी अतिरिक्त प्रभार मिला है किसका, पार्लियामेंट्री अफेयर्स का, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भिलाई इस्पात संयंत्र को औद्योगिक जल निम्न में से किस बांध से उपलब्ध कराया जाता है? Industrial water to Bhilai steel plant is being provided for from which of the following dams? ये पूछा पूछ क्या रहा है, कराया जा रहा है, मतलब वर्तमान स्थिति पूछी जा रही है, वर्तमान स्थिति है ना, मतलब एट प्रेजेंट, एट प्रेजेंट या फिर प्रेजेंटली जो इंडस्ट्रियल वाटर है भिलाई स्टील प्लांट्स को, बीएसपी को, वो कौन प्रोवाइड कर रहा है? क्या ये गंगरेल कर रहा है, खरखरा कर रहा है, तांदुला कर रहा है या फिर मिनी माता डैम से कराया जा रहा है? तो हमको पता है जो भिलाई स्टील प्लांट है वहां यूजुअली जो इंडस्ट्रियल वाटर होता है वो कहाँ से, पंडित रविशंकर सागर या फिर गंगरेल डैम से लेके जाया जाता है। लेकिन इस बार गंगरेल डैम भर नहीं पाया, तब उसका दूसरा जो विकल्प होता है वो खरखरा डैम होता है। खरखरा डैम में भी इस बार पानी क्या हुआ, नहीं भर पाया, जिसके कारण इस बार जो तीसरा इसका ऑप्शन होता है तांदुला डैम से इसको क्या किया गया है, वर्तमान में औद्योगिक जल प्रोवाइड कराया गया है, है ना। तो यहाँ पर हमारे लिए खत्म होता है जुलाई के दूसरे हफ्ते में जो समसामयिकी रही है उन पर बेस्ड बहुविकल्पीय प्रश्न। आप सभी हमारे चैनल में बने रहेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।